एक dhumketu जो लगभग 22,000 माइल्स पर आवर की स्पीड से हमारे सोलर सिस्टम की तरफ बढ़ रहा है और ये साइज में इतना बड़ा है कि अगर ये हमारे पृथ्वी से टकराता है तो पृथ्वी पर एक बहुत बड़ा विनाश आएगा। जियोलॉजिकल एविडेंस बताते हैं कि आज से करीब 66 मिलियन साल पहले डायनासोर के समय में भी ऐसा ही कोई सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट पृथ्वी से टकराया था, जिसका नतीजा ये हुआ कि हमारे पृथ्वी से डायनासोर का लगभग अंत ही हो गया और आज वो देखने को भी नहीं मिलते। ये इसलिए हुआ क्योंकि इतने बड़े ऑब्जेक्ट के टकराने से हमारे पृथ्वी पर पूरी तरह से वातावरण और मौसम में चेंजेस आया, जिसकी वजह से डायनासोर को काफ़ी हद तक नुकसान पहुंचा और नतीजा ये हुआ कि डायनासोर आज पृथ्वी पर देखने को भी नहीं मिलते। Comet C/2014 UN271 अब तक के जाने गए कॉमेट में सबसे बड़ा nucleus वाला dhumketu है। इसका साइज इतना बड़ा है कि आज तक जितने भी धूमकेतुओं के बारे में पता लगाया गया है ये उनमें लगभग 50 गुना ज़्यादा बड़ा है। यानी कि मास की बात करें तो लगभग 500 trillion का ये dhumketu है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतना बड़ा अगर कॉमेट किसी पृथ्वी के हिस्से पे गिरता है तो वो क्या क्या कर सकता है। NASA के हबल टेलीस्कोप ने ये कंफर्म किया है कि इस dhumketu को जितना समझा गया और जाना गया, ये आज से पता लगाए गए बाकी धूमकेतुओं से सबसे बड़ा है। ये एक तरह का आइसी कॉमेट है जो कि अपने साइज को लेकर जाना जा रहा है। यानी कि इतना बड़ा साइज का dhumketu आज तक तो वैज्ञानिकों द्वारा और एस्ट्रोनॉमर्स द्वारा नहीं देखा गया था। चलिए इसको थोड़ा और आसानी से समझ लेते हैं। अगर हम इसके साइज की बात कर रहे हैं तो अंदाज़ा लगा लीजिए कि इसका जो डायमीटर है वो लगभग 80 माइल अक्रॉस है, यानी कि 500 trillion टन का ये dhumketu अगर पृथ्वी पर गिरता है तो क्या हो सकता है। लेकिन वैज्ञानिक इससे ज़्यादा दुखी नहीं है, क्योंकि उनका मानना है कि यह dhumketu भले ही कितना बड़ा हो और इसकी स्पीड चाहे कितनी भी ज़्यादा हो, यह हमारे पृथ्वी और हमारे सोलर सिस्टम से नज़दीक नहीं रहेगा। यानी कि हमारे सोलर सिस्टम से जो इसकी दूरी होगी वह लगभग 1 बिलियन माइल्स की होगी, यानी कि इतना दूर कि हमारा शनि ग्रह भी हमारे पृथ्वी से जितना दूर है उससे कहीं ज़्यादा, यानी कि इतनी दूरी से ये हमारे पृथ्वी से क्रॉस हो जाएगा। ऐसी कंडीशन में हमारे पृथ्वी पर इसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। हाँ, ये बात अलग है कि अगर किसी वजह से ये हमारे सोलर सिस्टम में आता और हमारे पृथ्वी से टकराता तो ज़रूर फ़र्क पड़ता। ये बात सच है कि हमारे इतने बड़े यूनिवर्स में लाखों करोड़ों कॉमेट हो सकते हैं और इसका कोई गारंटी नहीं है कि कब कौन कहाँ से हमारे सोलर सिस्टम की तरफ बढ़ जाए और गलती से वो हमारे पृथ्वी पर गिर जाए। लेकिन वैज्ञानिकों का दावा है कि 2031 तक तो ऐसा पृथ्वी पर कुछ नहीं होने वाला कि किसी कॉमेट की वजह से विनाश हो। हो सकता है नियर फ्यूचर में कोई ऐसा कॉमेट हमारे पृथ्वी के आसपास से गुजर जाए या पृथ्वी पर गिर जाए, जिससे कि पृथ्वी पर कोई प्रभाव पड़ सकता है, लेकिन फिलहाल के लिए तो नहीं है।